तो बहुत दिन से ना मैं रेगुलर वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ तो लोगों को लग रहा है ना कि मैं जो एक महीने की छुट्टी पे गया था ना, उसमें मैंने सारी वीडियोस बना ली, अब मैं सिर्फ अपलोड कर रहा हूँ। मतलब इंसान की मेहनत की तो कोई कदर ही नहीं है, तुम लोग को, तुम लोग मान ही नहीं सकते कि इंसान सुधर भी सकता है। तो आज मैं जो तुम लोग को स्टोरी सुनाने वाला हूँ ना, उससे पहले मैं तुम लोग को अपनी और कंप्यूटर की हिस्ट्री बता देता हूँ। तो मेरे घर में कंप्यूटर ना सबसे पहले दो हज़ार बारह में आया था। कंप्यूटर आने के अगले दिन ही ना मैंने स्कूल में ढिंडोरा पीट दिया कि मेरे घर में आ गई है न्यू पीस ऑफ टेक्नोलॉजी, जो तुम साइबर कैफे में दस रुपए वेस्ट करके ही चलाते हो ना, अब मेरे घर में पर्सनली है, मेरे पास चौबीस घंटे के लिए। तुम लोग देखते हो कि यूटीवी एक्शन में इंग्लिश मूवी मैं अपने पर्सनल पीसी में देख सकता हूँ, उसे पॉज भी कर सकता हूँ, उसे रिवाइंड भी कर सकता हूँ। और उस टाइम में मुझे पता नहीं था कि पीसी में ना रैम और ग्राफिक कार्ड से भी बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है। तो मैं बोल के आ गया था कि भाई मेरे पीसी में चल जाती है सारी गेमें, ठीक है ना। तो भाई जैसे ये वाली बात उन लड़कों के कानों में पड़ी जिनके पास ऑलरेडी पीसी था और वो बहुत गेम खेलते थे, तो उन्होंने भाई मुझे देना चालू करा गेम की सीडी और पेन ड्राइव। तो भाई उस टाइम ना सबके पास नेट नहीं होता था, तो एक पेन ड्राइव एक क्लास के तीनों सेक्शन में घूम रही है। तो भाई पेन ड्राइव में होता था दुनिया भर का वायरस और सीडी में होती थी दुनिया भर की स्क्रैचें। लेकिन भाई मुझे मंजूर नहीं था कि मेरा सीपीयू कोई सीडी या पेन ड्राइव ना चला पाए। मुझे ना अभी भी याद है, मुझे ना किसी ने एक सीडी दी थी, उसमें इतने स्क्रैच थे ना, तो जैसे ही मैंने उसे अपनी सीपीयू में लगाया ना, मेरे सीपीयू के पीछे से धुआं निकलने लगा। लेकिन भाई मैं सीपीयू को ना इंसानों की तरह समझता था कि इसमें जितनी भारी चीजें डालोगे उतना स्ट्रांग हो जाएगा। और उस टाइम के ना सारे बच्चों का अपना सीपीयू के साथ बिहेवियर ऐसे ही होता था। मेरा ना एक दोस्त है प्रदीप, उसके पास भी ना सबसे पहले कंप्यूटर दो हजार बारह तेरह में ही आया था और उसके कंप्यूटर में कोई प्रॉब्लम होती थी ना, उसके बाद एक ही सोल्यूशन होता था, मेन स्विच से बंद कर दो। हैवी हैवी गेम इंस्टॉल करने के चक्कर में मेरी कंप्यूटर की विंडो इतनी बार उड़ी है ना कि मैं विंडो इंस्टॉल करने में एक्सपर्ट हो गया था। वैसे तुम्हें इस वीडियो से पता ही होगा मैं कितना एक्सपर्ट था विंडो इंस्टॉल करने में। आज के टाइम में मैं उस सीपीयू के बारे में सोचता हूँ तो भाई मुझे लगता है नॉर्मल ऑफिस यूज के लिए था वो, पढ़ाई लिखाई के लिए। लेकिन उस टाइम तो भाई ऐसा लगता था कि यही टेक्नोलॉजी है जो मुझे टाइम ट्रेवल करने में मदद करेगी। मैं तुम लोग को ना एक ट्रेजिक इंसिडेंट सुनाता हूँ। एक बार ना नाइन्थ क्लास की बात है, मैं सुबह उठा स्कूल जाने के लिए। तो सुबह सुबह ना मेरा भतीजा मेरे कंप्यूटर में गेम खेल रहा था जीटीए सैन एंड्रियास। तो मैंने भाई खेलने दिया, मुझे स्कूल के लेट हो रहा था, मैंने बोला खेलने तो कोई बात नहीं। तो भाई फिर मैं चला गया स्कूल और उसने ना जाने कैसी गेम खेली, कौन सा चीट कोड डाला, कौन सा मॉड लगाया, मेरे सीपीयू के पीछे जो पावर सप्लाई होता है ना उसमें आग लग गई। फिर भाई जब मैं स्कूल से दोपहर में वापस आ रहा था ना एक पेन ड्राइव में नई गेम लेके कि भाई यार नई गेम खेलूंगा मौज करूंगा, मैं घर पे आया, मैंने देखा मेरे सीपीयू पीछे से पिघल चुका था। वो सीपीयू जब भी ठीक होकर आता था ना, मैं उस पर जुल्म करता था जल्लादों की तरह। मैं उसमें तब तक गेम खेलता था जब तक उसके अंदर के पंखे ना मेरे कूलर से तेज नहीं चलने लग जाते थे। फिर भाई उस सीपीयू का अंत दो हज़ार सोलह में हो ही गया। मैं बताता हूँ कैसे। तो मेरा ना इलेवंथ क्लास का पहला दिन था, तो मुझे ना एक लड़की मिल गई तो उससे मेरी अच्छी खासी बात हो गई थी, तो उसने मुझे अपनी फेसबुक आईडी दे दी थी। तो मैंने घर पे जाकर अपना कंप्यूटर खोला, फेसबुक चलाया और उसे रिक्वेस्ट भेज दी। तो उसके तुरंत बाद ना कंप्यूटर अपने आप बंद हो गया। तो भाई मुझे समझ में नहीं आया, मैं लेके गया दोबारा से नेहरू प्लेस में। तो उसके थोड़े दिन बाद कंप्यूटर वाले ने बोला कि आपके सीपीयू में इतना इतना पैसा लगेगा, करवा लो ठीक। तो फिर मैंने बोला कि भाड़ में जाए सीपीयू, अब मैं बड़ा हो गया हूँ, अब मैं गेम नहीं खेलूंगा, अब मैं जिंदगी के साथ खेलूंगा, और मैं सीपीयू कभी लेने ही नहीं गया। तो उसके बाद भाई मैंने अलग अलग लड़कियों के साथ चार साल स्ट्रेट आशिकी दी। मैं ना अभी भी सोचता हूँ कि अगर भाई मैं दो हज़ार सोलह से ऐसी वीडियोस बना रहा होता ना तो अभी तक तो फॉर्म मैगजीन में तीन चार बार आ चुका होता। लेकिन भाई जिस लड़की को मैंने फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी थी ना दो हज़ार सोलह में कंप्यूटर बंद होने से पहले, उसी लड़की से झगड़ा करने के बाद मैंने ये चैनल खोला था दो हज़ार बीस में। This is what you call circle of life. तो अब हम दो हज़ार इक्कीस में आ जाते हैं। तो मेरे भाई पे ना एक सीपीयू पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं सीपीयू में एक्स्ट्रा रैम और ग्राफिक कार्ड लगा के इस सीपीयू को अपने वीडियो बनाने के लिए यूज करूं। तो फिर भाई मैंने अपनी यूट्यूब की कमाई से ग्राफिक कार्ड और रैम खरीदा और सीपीयू में लगाया और एक दिन चला होगा ये अपने आप बंद हो गया। तो भाई फिर मैंने सीपीयू को कंप्यूटर वाले को दिखाया, उसने बताया खर्चा कि इतना इतना आएगा। मैंने सोचा यार अब तो पैसे नहीं है, अब स्पॉन्सर भी नहीं मिल रहा। तो एक दिन ना मैं और मेरे यूट्यूबर फ्रेंड कॉल पे थे और हम लोग ना स्पॉन्सर की बात कर रहे थे। तभी मुझे एक स्पॉन्सर मिलता है बैटिंग ऐप वाला, वो जो होते नहीं कि भाई गेम खेलो पैसा कमाओ। तो मैंने बोला ठीक है चल कर लेता हूँ, यूट्यूब की पेमेंट तो अगले महीने आएगी, मुझे कंप्यूटर तो अभी ठीक कराना है। तो भाई जो बंदा स्पॉन्सर की तरफ से आया ना उसकी इंग्लिश अच्छी नहीं थी और मैं ना ऐसी बातें इंग्लिश में ही करता हूँ भाई, प्रोफेशनल लगता है। तो सबसे पहले जो भाई मैंने उस अमाउंट बोला ना कि भाई मैं इतना लूंगा स्पॉन्सर का, तो उसने मुझे उस अमाउंट का वन थर्ड ऑफर किया। तो मैंने उससे बोल दिया साफ साफ कि भाई मैं इतने कम अमाउंट में नहीं करूंगा। और हमारी काफी देर तक बातें हुई और भाई मुझे उससे बात करते करते ना पता चल रहा था कि इसकी इंग्लिश अच्छी नहीं है, लेकिन फिर भी वो इंग्लिश में ही बात कर रहा था और स्विच भी नहीं कर रहा था। तो उसके बाद मैंने उससे अपना फाइनल अमाउंट बताया और अपना फोन साइड में रख दिया। तो उसके ना थोड़ी देर बाद वो मैसेज करता है सर we are okay. तो मैंने उससे कंफर्म करने के लिए बोला are you okay with what, तो उसने बोला सर अमाउंट। तो यहाँ पर इसने गलती ये कर दी ना, तो इसने सबसे पहले मैसेज किया ना सर we are okay, ये एक्चुअली में पूछना ये चाहता था sir are you okay with the amount, लेकिन यहाँ पर मैंने इससे बोल दिया are you okay with what और इसने बोल दिया अमाउंट। तो मुझे लगा मैंने जो अमाउंट प्रपोज किया उसमें ये मान गया। तो फिर जब मैंने पूछा are you okay with what, इसने बोला अमाउंट, तो मैंने बोल दिया उसके बाद ठीक है ओके। तो उसके बाद फिर उसने मुझे ऐप की लिंक वगैरह दी और मैंने बोल दिया चल मैं तुझे कल वीडियो बना के दे दूंगा। और मैं पूरी रात बैठा, मैंने पूरी रात वीडियो बनाई। और मैंने ना अपने भाई से भी बोल दिया उस दिन की कल मुझे पैसे मिल जाएंगे, आप ना कंप्यूटर शॉप पे छोड़ देना मुझे, हम लोग कंप्यूटर ठीक करवा लेंगे। तो ना अब सुबह के ग्यारह बजे तक मेरी वीडियो जाके फाइनल हुई और मेरे भाई को हो रहा था ऑलरेडी लेट। तो जब मैंने उसे वीडियो भेजी ना तो उसने बोला भाई ते ये गलत है वो गलत है, स्पॉन्सर में ये तुझे बोलना है वो बोलना है। तो भाई मैंने उसके इतने कहने पे मैंने स्पॉन्सर का पार्ट ना दोबारा से रीशूट करके डाला। तो फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं भाई के साथ कार में बैठ जाता हूँ और जाते जाते वीडियो को बचा हुआ पार्ट शूट कर लूंगा, रेंडर करके गाड़ी में अपलोड कर दूंगा। तो मैं जैसे ही उनकी शॉप पे पहुंचा मैंने उनके वाईफाई से वीडियो को अपलोड करा, अनलिस्ट करके उस स्पॉन्सर वाले को पकड़ा दिया। तो भाई वहां पर मुझे जितनी देर वीडियो अपलोड करने में लगा उतने में तो भाई उसने मेरे कंप्यूटर में नया कंपोनेंट लगा के नई विंडो इंस्टॉल करने लग गया। तो इतने में मुझे स्पॉन्सर वाले ने कॉल किया और बोला आपकी वीडियो बढ़िया, हमने पैसे भेज दिए। तो मेरे बैंक में जो अमाउंट है ना ये वो अमाउंट है जो उन्होंने मुझे बोला था देने के लिए, लेकिन मैंने तो वो मना कर दिया था। तो फिर मैंने उनसे बोला ये तो तुमने गलत अमाउंट भेजा है। तो उन्होंने बोला नहीं सर हमारी यही बात हुई थी और मुझे स्क्रीनशॉट दिखा रहा है। मैंने बोला भाई तो खुद स्क्रीनशॉट देख लेना तूने क्या बात करी है। तो उसके बाद हम लोग का फोन पे झगड़ा होने लगा। मैंने बोला भाई मुझे पूरे पैसे दो वरना मैं वीडियो डिलीट कर दूंगा, और अभी तक ना वीडियो अनलिस्टेड तुम लोगों ने देखी नहीं थी। तो फिर उन्होंने कहा ठीक है वीडियो डिलीट कर दो, मैंने डिलीट कर दी। उसके बाद वो लोग पैसे वापस मांगने लगे कि जो हमने भेजे थे पैसे वापस करो हमें। अब मैं यहाँ पर कंप्यूटर शॉप पे हूँ, मुझे इनको पैसे देने, मेरा कंप्यूटर भी ठीक हो गया और वहां से वो भी अपने पैसे वापस मांग रहे हैं। तो भाई मैंने चुपचाप कंप्यूटर वाले को पैसे दिए और इन लोग को स्पॉन्सर वालों को बोला कि भाई सारी गलती तुम्हारी थी, क्योंकि भाई स्पॉन्सर वाले सामने से इंग्लिश बोलते हुए ही आए थे। अब मुझसे जिस भी लैंग्वेज में तुम लोग बात करोगे मैं उसी लैंग्वेज में रिप्लाई भी दूंगा। तो उसके बाद भाई मैंने अपना फोन किया बंद, पीसी लेके आया घर, मैंने अपनी वीडियो डाली पीसी के अंदर, एडिट करी, वो स्पॉन्सर वाला पार्ट हटाया और वीडियो अपलोड करी और तुम लोगों ने देख ली और तुम लोग को आज तक पता ही नहीं चला वो कौन सी वीडियो थी। और भाई अगर स्पॉन्सर से कोई ये वीडियो देख रहा है ना, मैं तुम लोग को बोलना चाहता हूँ तुम मुझसे जिस भी लैंग्वेज में बात करोगे मैं उसी लैंग्वेज में जवाब दूंगा। तुम लोग अगर हरियाणवी में बोलोगे ना तो मुझे हरियाणवी भी आती है। तो उसके बाद ना सीपीयू एक दो महीना मस्त मक्खन चलने लगा, तो मुझे ना शक होने लगा कि यार ऐसा तो मेरे साथ आज तक नहीं हुआ कि मेरा सीपीयू इतना अच्छा चलने लगे।
तभी मॉनिटर खराब हो गया मेरा। तो भाई उसके बाद मैंने तीन हफ़्ते पहले दो नए मॉनिटर खरीदे और फिर पाँच दिन पहले सीपीयू में मेरे एक नई प्रॉब्लम आ गई। तो मुझे इतनी गुस्सा है कि मैंने सीपीयू के सारे कंपोनेंट हटाए, उन सबको मैंने बॉक्स में डाला और बोला जब तक मैं एक डेढ़ लाख का नया पीसी नहीं खरीद लेता ना, तब तक मैं कंप्यूटर से वीडियो बनाऊँगा ही नहीं, सारी फोन से बना लूँगा। पिछले साल भी सारी फोन से बनाता था, इस साल भी बना लूँगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मुझे अपनी ऑडियंस पे काफी भरोसा है, बहुत सपोर्टिव ऑडियंस है मेरी, मेंबरशिप वगैरह भी ले लेगी। आ, ले लोगे ना मेंबरशिप? हाँ हाँ ले लो प्लीज। तो यार बस एक बार फिर हम वीडियो के एंड में आ गए और मेरा दिल मत तोड़ना, मेंबरशिप ले लेना, ठीक है ना। तुम्हारा भाई एक लाख का पीसी बनवा के रहेगा। तो अगर तुम लोग को ये स्टोरी पसंद आई तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, तुम्हें बाकी के रीति रिवाज पता और मेरी बाकी वीडियोस को भी ना डेली दिखाते रहे करो, अपने दोस्तों को मजबूर कर दो उन्हें सब्सक्राइब करने के लिए। तो यार बस अब मैं तुम लोगों से अगली वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय।
Sex.